बुलेटिन मा आजे Citizenship Amendment Bill 2019 पर BBC गुचराती नुँ विशेश कवरेज अमें आपनी माटे लईने आव्या छीए बुधिवारे दिवस भर चर्चा आसाम मा बिलनो विरोध अने हिंसा वच्चे अंते राजे सभामा नागरिकता संशोधन बिल पसार थायू 125 सांसा दोए बिलना पक्षमा मतदान कर्यू 49 सांसा दोए बिलना विरोध मा वड़ा प्रधान नरेंद्र मोधिये बिल पसार थाताज तैने आवकारियू जयरे कॉंग्रेस अध्यक्षरा सोनी आगान दिये बंधारणी ए इतिहास नो कालो दिवस कहीने आघटना ने वकोडी हवे कैबने बनने ग्रूहनी मंजूरी मली गई छे रास्ट्रपती रामनात कोविन नी मंजूरी साथ हे ज ते कायदो बनी जशे परन्तु आ बधावच्चे इंडियन मुस्लिम लीगे नागरिकता स्रंशोधन बिलने सुप्रिम कॉर्ट मा पढ़कारे उचे आज सुप्रिम कॉर्ट मा एक अर्जी दाखल कराई जै मा कहवाई हू के आ बिल मा मुस्लिम हो साथ हे भेदभाव रखायो छे आ बिलनी जोगवाई हो मुझब पाकिस्तान बांगलादेश के अफगानिस्तान थी आवी ने भारत मा वसला शरणार थी होने भारत नू नागरिक्त्व आपवामा आवशे हिंदू, शिक, बाउद, जैन, पार्सी और क्रिस्ती समुदाईना लोकों ने भारत नू नागरिक्त्व मलशे परन्तो मुस्लिमों ने नहीं मले तेरे बीबीसी गुजराती ये पाकिसान, बांगलादेश और अफगानिस्तान नी श्रू प्रतिक्रिया चे तेपन समझवानों प्रयतन करें जमा सौथी पहला बात करें श्रू बांगलादेश नी जनविदेश मंत्री डॉक्टर एके अब्दुल मोमे ने तेमनो भारत प्रवास रद करी दी तो छे सबसे पहले आप से जानना चाहेंगे कि मीडिया के माध्यम से जो खबरे आ रही है बांगलादेश के रवये के बारे में हकीकत में सीचुएशन क्या है बांगलादेश क्या सोचता है इस बिल को लेके देखिए मंडे जब अमिजशा ग्रह मंत्री अमिजशा ये बिल लक्षभा में पेश किया था उसी टाइम उन्होंने ये भी कहा था कि बंगलादेश में अभी भी इसी ने भारत को मजबूर किया ये बिल लाने में तो इसमें बंगलादेश का नाराजगी जाहिर हो गया उसी दिन फॉरिंड मिनिस्टर ने बीबीसी को एक इंटर्विव देकर कहा था कि ये सरासर जूट है बंगलादेश में ऐसे कोई रिलिजियस परसीकूशन नहीं चल रहा है ये इलजाम ठिक नहीं है और अगले दिन मतलब कल उन्होंने ये भी बताया धाका में कि इंडिया का जो सेकुलर क्रेडेंशियल्स है जो धर्मनिरा पेक्षर चभी है धर्मनिरा पेक्षर ताकि जो महान इमेज है इस बिल उसमें चोट पहुँचाए गया ये फॉर ये अलपसंखों के साथ अत्चार निपिरन चल रहा है ये बंगलादिश नहीं मान रहा है और भारत का इस रूख ने जो बिल पेश करने के टाइम कहा गया था उसमें वो नाराज है बहुत नाराजगी जब जाहिर की गई है क्या इससे दोनु देशों के रिष्टों पे जरूर पैदा किया है आपका बहुत-बहुत शुक्रिया पूरी जानकारी देने के लिए तो आहता बीबीसी बांगला सर्वीस ना संवाद दाता शुभजियोती घोश जमने आविश्यापने माही ती आपी अब आजो भारत ना विदेश मंत्रा लेपन पत्रकार परिशतक परिण कहूं के बांगला देश ने भारत वच्चे ना संबंदो सारा चे जेती आप रवास रद थायो तैने आप बिल साथे जोड़ी ने जोवानी कोई जरूर ना थी परन्तु पाकिस्तान ने अफगानिस्तान मा आप बिलने लेने शूँ प्रतिक रिया चे ते पन जोई पाकिस्तान में सरकार हो, मीडिया हो या आम पाकिस्तानी हो सभी लोग इंडिया में सिटिजिजन्शिप अमेंडमेंट बिल जो पास हुआ है उसको बीजेपी की मुस्लिम मुखालिफ पॉलिसी की कॉंटिन्यूटी के तौर पर देख रहे हैं पाकिस्तान के परदान मंतरी इम्रान खान ने ट्विटर पे आज अपना रियक्शन दिया उनका ये कहना था कि प्राइम मिनिस्टर मूदी की लीडर्शिप में जो भारत है वो एक सिस्टेमाटिक तरीके से हिंदू सुप्रमिसी की एजंडे की तरफ पढ़ रहा है इसके लावा मीडिया में जो है इसको बहुत कवरिज दी गई है बहुत से अख़बारों में आज ये फ्रंट पेज स्टोरी थी डेली दे न्यूस कहता है इंडियन पार्लिमेंट क्लेर्स एंटी मुसलिम बिल एक्स्प्रिस टिब्यून लिगता है इंडिया पासिस कंटें इसकिया है अपने लोगों के लिए मैंने आज अफगानिस्तान के फोरें अफाइर्स के स्पोक परसन से इस बारे में पूछा उन से पर अब तक जो मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ उन्होंने इस बारे में मुझे कोई भी जवाब नहीं दिया है पर राजदानी डिली मे अफगानिस्तान के सफारत के शार्जदाफियर ताहिर कादरी ने एक हिंदी मीडिया चैनल से गुफटगू में कहा है कि अफगान हुकूमत वहा यनि यहां अफगानिस्तान में रहने वाले सारे मिनौरिटीज की रिस्पेक्ट करते हैं और सब को एक ही नजर से देखते है भारत ना उत्तरपूर्व छेड़े आवेला असाम माबिलने लईने थाई रहला विरोध प्रदर्शनों हिंसक बनी गया त्यारे त्यां शूंस सिती चेते समझवा थोड़ी वार पहलाज अमे बात करी आसाम स्थित वरिस्थ पत्रकार रवी प्रकाश साथ है नागरिकता शंचोधन बिलने लेने बीबीसी समाचार माविश्रेश कवरेज यथावत रहश्रे हाल सरोकाई एक ब्रेक माटे नागरिकता शंचोधन बिल पास थता पाकिस्तान थी भारत आवेला हिंदू शर्नार्थी हो थाया खुर्श रोकाई एक विराव माटे मलिये थोड़ी जवार मा बीबीसी समाचार मा विरामबाद आपनो स्वागत चे हूँचू कल्पनाशा राजसभा मा एनार्सी नागरिकता शंचोधन विदेखना विवाद पर नी चर्चा वखते बीबीसी नी एक डॉक्यूमेंटरी नो उल्लेक थायो हतो बीबीसी ए नैशनल रजिस्टर आफ सिटिजन शिप नो विवाद चरम सीमा पर हतो त्यारे आर रिपोर्टर रजु करयो हतो जमा असरगरस्तों नी स्थिती जानवानों प्रयतन करायो हतो जो ये बीबीसी नी एक डॉक्यूमेंटरी ना किटला कंश्रो पाकिस्तान थी आवेला आ हिंदू परिवार ने तेमनी नागरिक्ता मड़ी गई छे जे दिवसे लोग सभमा नागरिक्ता संचोधन बिल पास थायो एज दिवसे आबाड कीनो जन्मत हैो एटले परिवारे बाड कीनो नामज नागरिक्ता राखी दिदू छे बच्ची होते ही नागरिक्ता की बाद शुरू होगी पता ने इसकी वजह से हमारे को नागरिक्ता मिल जाए जैसे हमसे अमने आप में इसको लच मी मान लेंगे मैंने बेटे का नाम भारती रखा था और बेटी का नाम भारती रखा था तो भारती भी आगी बारत मी और बारती भी आगी और बारती भी आगी और बारती भी आगया तो मैंने सोचा पोती का नाम भारती नागरिता रख दू तो साइद हमारी नागरिता हो जाए पारत मां गणी चेग्याए पाकिस्तान थी आवेला शरनार्थी वसे चे सरहत पार थी आवेला आहिंदू परिवारों ने आशा चे कि जल्दीच तेमने हिंदुस्तानी ओड़क मड़ी जशे तेओ कहे छे के धार्मिक उतपीडन अने भेदभावने कारणे तेमने पाकिस्तान छोड़ी भारत अववानों निर्णे लेवो पड़ेओ तेओ माने छे कि भारत मां तेमनी स्थिती सुधरी छे जोके पायानी सुविधाओ हजू पर नाथी मड़ी रही जोके अमुग युवा हिंदू शरणार्थियो एवु माने छे कि धर्मना आधारे भेदभावन नो था वो जुई समस्या है हमारे साथ उनके साथ मुस्लिम के साथ पी समस्या आएंगी तभी तो भारत में आ रहे हैं वो लो उन्हें पी मिलनी चाहिए नागरता आपने हमना जे डॉक्यूमेंटरी नी बात करी ते विश्य समझवानों प्रयतन करी शुपरंतु हाला पे जे एहवाल जो ते जन्मी हती तेनु नाम तेमने नागरीकता राख्यू हतु अने आखा परिवार मा खुश्यों छवाई गई हती तेना साथे संकलाय लो आ एहवाल हतो अने हवे जो ये विश्वनी केटलिक महत्व पूर्ण घटनाओ बीबीसी रामडप मा मेनमारना वड़ा आंगसांसुखी रोहिंगये मुसलिमों नरसहार ना कथित केस अंतिम दिवस्नी सुनावनी माठे अंतररास्टरीय अधाल्तमा पहुच्या हता गईकाले तेमने रोहिंगये मामले मेनमारनो बचाव करे और नरसहार ना दावा ने फगावीदी तो हतो चीली ना अधिकारियों नू कहवू छे के तेमने सौमवारे गुम थाई गयेला हवाई दलना विमान ना काटमाल ने शोधी काड़ेयों छे जहां थी C-130 हर्क्यूलस कारगो विमान नो छिल्ले संपरक थाई हो हतो ते जग्या थी 30 किलो मिटर दूर आ काटमाल मली आवयों तेमा कुल 38 लोको सवार हता आविमान चीली ना उत्तरभागती एंटार्क्टिक खाते ना तेना बेस पर जवा रवाना थाई हो हतो ते दर्म्यान गुम थाई हो हतो न्यूजिलेंड में सौमवार एजवाडा मुखी फाट्या बाद जे आठ लोको मृत्यूपा में होवानी आश्रम काचे तेमने मृतदेनी शोद को ओल शुक्रवार सवारे शरू कराशे पोलिस नू कहभू छे के तेमने जोएला च्रम रूत दे होने टापू पर थी बाहर लावानी प्रात्मीकता रह्षे जारे बाकी ना बेलोकों नी शोद करवा माट्यानों समय मर्यादी थाशे हॉलिवुड फिल्म प्रोड्यूसर हार्वे वाइंस्टाइन ने तेमनी सामे जाती है गेरवरतन नो आरोप लगावती महिला ओने समधानना भाग रूपे 25 मिल्लिन डॉलर नी रकम आपवानी ओफर करी हती तेमना पर जाती है शोषण नो आरोप लगावनारी त्रीज जेटली अभी नेत्रियों और भूतपूर्व कर्मचारियों वच्चे आरकम वहजवामा आउशे परन्तु तेमा हजुपन दरेकनी अंतिम सहमती नी जरूर छे हारवे वाइनस्टाइन तेमना पर लागेला आरोपोने न कारता रहा छे तो राजे सबामा एनरसी अने नागरिकता शंशोधन विदेयकना विवात परनी चर्चा अवखते बीबीसी नी एक डॉक्यूमेंटरी नो उल्लेक थायो हतो आज डॉक्यूमेंटरी ना किटलाग अन्शो जोई जाना बगी जाओ माटे जानीता आसाम मा ओगनीस लाख लोकोना भाविसा में संकड सर जायो छे अद्रश्यो आसाम मा एनार्सी नी यादी मा नाम आभ्यूके नहीं ते जोवा माटे संख्या बंद लोकोनी लाइन लागी छे तेना छे नागरिकता पूर्वार करवा माटे नी आ कवायत छे जेमनू नाम शामिल न थायू होए ते फोरें ट्रिब्यूनल मा अपील करी शके छे जेमा महिना उलागी शके छे जो तेमा सफ़र ता न मड़े तो पछी शूँ थाए तेनी सपष्ट ता न थी अहीं आसाम मा पहला अटकायत कैंप नू काम चाली रहू छे अहीं 3000 ती वधू लोकोंने राखवा मा आवे एवी शकेता छे तेमने ताजी तर्माज विदेशी जहर कराया छे बड़ी आसाम मा विविद च्छा अटकायत कैंद्रों मा एक जारती वधू कथित विदेशी लोकोंने रखाया छे ते जेल जेवी जग्यामा रहे छे दिशानू दस वर्ष नी बाड़ की छे तिमना माता संध्यारानी पॉल ने बे वर्ष अगाव विदेशी जहर कराया हता अमें कैंप मा रही चुकेला सोफिया साथे वाद करी दिवस मा अमने कैंदियों साथे राखवा मा अथा आने रात्रे जुदा रूम मा राखवा मा अथा कैंप मा छौ रूम हाता दरएक मा साहित लोकों 500 लोकों माटें मात्रρ चार नड़ हाता मात्र बैस Fresh अने बात रूम हाता और भीतोर सोड़ा ग्शारा से आसाम सरकारे बीबीसी ने आ अंगे कहुँ के मोटा भागना गैर कानूनी वसाहतियोंने कैदियो थी अलग रखाये छे परन्तु वदू संख्याने कारणे कोई क्वार तेवो एक बीजाना संपर्क मां आवी जता होये छे एक तरफ भाजब गैर कानूनी वसाहतियोंने खदेडवा मांगे छे परन भीजी तरफ किटलाक 24 लोकोंने रक्षन पन आपी रहू छे परन्तु अमें मुसलिम समुदायना लोको साथे वाचित करी तेमा घणाय चिंता व्यक्त करी क्या समग्र कवायत द्वारा मुसलिमोंने भारत भाहर खदेडवानी कोशेश ठही रही छे मानव उधिकार जूथोनू कहहू छे के नर्सी मुद्धे खुबज रोज छे अने तेमना मत प्रमाने पचासती वधुए पोताना जीव लईली दा छे जेती ओड़क माटे शरूथ हैली कवायत कदाच मानव संकट बनी शके छे BBC समाचार मा समय विरामनों आगल जोईशू पांच वर्ष मा योजायली त्रीजी चूटनी माटे ब्रिटन मा चाली रहूचे मत दान तो काई एक विराम माटे मलिये थोडी जबार मा विरामबाद BBC समाचार मा परियेक वार आपनों स्वागत हूँचू कल्पना शा वात यूके इलेक्षन नी पांच वर्ष मा त्रीजी वारी ओजाय रहेली सामाने चूटनी माटे ब्रिटन मा मतदान थाई रहूचे 4.6 करोड लोकू इंगलेंड, स्कॉटलेंड, विल्स अने नौर्धन आयलेंड मा वोटिंग माटे रजिस्टर्ड छे शुक्रवार नी वहली सवार्थीज परिणामो आवानी शरुआत थाई जशे जे नक्की करशे के ब्रिटन ना नवा वड़ा प्रधान कोण हशे आहवाल मा फ्लेश फोटोग्राफी शामिल चे ब्रिटन मा आत्यारे तहवार नो माहोल चे क्रिस्मस ट्री सजावी देवाया चे औने आवर्षे बैलेट बॉक्स पण मुका आया चे कडकरती ठंडी होवा चता देश भर्मा लोको वहली सवार्थी मद्दान केंदर खाते पहुंची रहा चे पांच अठ्वड्या सुधी ना प्रचार भ्यानों, चर्चाओ अने मद्दारों ने रिजवाना प्रयासो बाद मोटा चेहराओ पन मद्दान करवा पहुंची हाता वड़ा प्रदान बोरिस जोंसन पोताना स्वान बिलिन साथे सेंट्रल लंडन खाते मत अप्पा अव्या हाता तो लेबर पाटी ना नेता जेरेमी कॉर्बी ने लंडन खाते इस लिंटन मा मद्दान केंदर नी बहार फोटो माटे पोज आप्यो हतो मतदान स्थानिक समय प्रमाणे मोडी सांज सुदी चाल शे त्यार बाद तमाम नीनजर एग्जिट पोल पर हशे जे मतदान पोण थतानी साथे जहर करा शे रादबर सत्तावार परिणामों आवता रह शे पड़दा पाछल काम करना राओ माटे आ घणू मोटू काम छे जेम के आ चुटनी अधिकारी जे उत्राण मतदान केंदर नी देख रेख राखी रहा छे आ घणी मोटी व्यवस्थानू काम छे ब्रिटन मा आ समय चुटनी थवी आ सामान्य वाद छे चल्ले ओगणी सो त्रेविस मा डिसेंबर मा चुटनी यो जाई हती ब्रेक्जित पर कोई नेड़े नलेवाता आ चुटनी यो जाई छे 650 बैठको माटे चुटनी थै रही छे जो कोई पक्षने बहुमती मडे छे तो क्वीन द्वारा ते पाटी ना नेताने सरकार रच्वानू आमंत्रणा पाशे पन जो कोई पन पक्षने बहुमती नहीं मड़े तो संसद त्री शंकु रहशे अने त्यार बाद वाटा घाटो करी ने गठ बंधन सरकार रच्वानों प्रयास करा शे अत्यारतों वेस्ट मिन्स्टर मां सन्नाटो छे पंटूंक समय माज खबर पड़ी जशे के प्रख्यात 10 डाउनिंग स्ट्रीट पर स्थीत प्राइम मिनिस्टर ना घर मां कौने स्थान मड़े छे एक एवी जुटनी जेने ब्रिटन वर्षो सुधी नहीं भूले यह चुनाओ फैसला करेगा के ब्रिटन यूर्पीन यूनियन के साथ रहेगा या नहीं रहेगा यानि जो ब्रेक्जिट के नाम से जाना तक ब्रेक्जिट होगा या नहीं होगा मत दाता जादतर इसी मुद्दे पर वोट डाल रहे है लेकिन जो भारत पाकिस्तान और बंगलदेश से आये लोग यहां बसे हैं उनके बीच ब्रेक्जिट का मुद्दा तो है ही साथ साथ कश्मीर भी एक अहम मुद्दा होने के लिए क्योंके भारती मूल की लोग अधिकतर लोग कम से कम कहा जा सकता है कि वो किंसरवरिslow party का जो स्टैन्ड है कश्मीर पर उसको वो सपोर्ट करते हैं जबके पकिस्तानी मूल की लोग लेबर party का जो स्टैन है कश्मीर पर उसको वो तरजिय देते थे हैं नतीजे कल सुबह से ही आना शुरू हो जाएंगे और अब ये देखना है कि यहां के वोटरों ने ब्रेक्जिट पर कोई अपना ठोस फैसला दिया है या नहीं आने हवे वात ज़वाय हूपरी वर्तन नी क्लाइमेट चेंज ने लईने वर्ल लीडर्स ने सवाल पूछना रा ग्रेटा थन्बर्ग ने टाइम मेगेजीने परसन अफ दे येर जाहर करया चे सोड वर्शियों ग्रेटा आखिताब मिडवनार सौथी नानी वाइना व्यक्ती चे चीली ना मैडरिड में चाली रहेली कॉप 25 सम्मिलन मा ग्रेटा एश्रू कहुँ सामभडिये जलवायू परिवर्तन ने लईने दुनियाना देश्रो चिंतामा छे वामा वैग्नानी कोई वधू एक चेतावणी चाहेर करी चे सेटेलाइट डेटा अनुसार ग्रीनलेंड नो समुद्री बरफ नेउना दायका करता साथ गणी वधारे जड़प्ती पिगली रहो चे आने जो आ बरफ आमज पिगलतो रहो तो दुनियाना अनेक देश मा लाखो लोको ना जीवन जोखम चे प्रुथ्वीनों तापमान जे रिते वधी रहो चे ए जोता ग्रीनलेंड नो बरफ जोखम मा चे आने ते जड़प्ती पिगली रहो चे उनालानी रूतुमा अही मोटी हिमशिलाओ उगली रही चे जेने लिधे दरियानी सपाटी मुची आवी रही चे ग्रीनलेंड नो अदरियाई बरफ जड़प्ती पिगलवाने कारणे अनेक देशों माटे ते चिन्तानों विशे बनी गयो चे सेटिलाइट डेटा दर्शावे चे केवी रित्याने केटली जड़प्ती ग्रीनलेंड नो बरफ अदरश्य थाई रहो चे लाल रंग माँ दर्शावेला विस्तार सवथी समवेदन शेल चे जेने लेने वईगनानी को चिन्ती चे आ खुब तनाव भरियो चे ग्रीनलेंड ना केश मा दर्याय जड़स्तर नू बत्तु तापमान हेम शेलाओने पिगड़ावी रही रही चे आ दबक के पहुंत्ता आपणने दाईका उलाग्या चे अने परिस्तिती आनाथी पन बत्तर थाई शके छे ग्रीनलाइन मा जे थाई रही चे तेनी असरो दुनिया मा वरताई रही चे उग्रिसोने बानू थी दुनिया भर्मा आठ ट्रिलियन टन जेटलो बरफ पिगडी चुक्यों चे जेने कारणे दर्याई सपाटी 10.4 मिलिमीटर जेटली उपरावी चे आम तो वधारे नथी परन्तु प्रती 12 सेंटिमीटर नू वत्तु दर्याई सतर अंदाजे साहीट लाख लोकोना जीवनने जोखमा मुकी रही चे आवामा वधू बरफ पिगड़वो दुनिया मा टे खातक छे जो तमे आज रीते उत्सर जन चालू राख्यू तो परिस्तिती वनस्ति जोशे अने आपना भविश्य परतीनी उंडी असर थवानी चे ओक्स फाम ना जुंबेश कारों नू मानवू छे के दरियाई सपाटी वधी रही चे आने वैश्विक नेताओ तेन जहाब आप्पामा निस्वर रहा चे पर्यावरान करमशिल ग्रेटा थनबर्ग बने आछे दुनियाना सवती नानी उमरना टाइम परसन ओप दे यार तना परज्जोई ये शुन्यनी शाही थी अभी व्यक्ती ने वातावती कालनी करिये नेधरलेंड्स मा एक रास्ट्री ए उद्ध्यान लोको जाते जो क्रिस्मस ट्री कापी न लई जाए तेउं क्या मिच्छे जे ते जानी शुँ बीबीसी समाचार मा आवती काले रातरे आट कल लाके बीबीसी समाचार नूँआ बुलेटीन आप बीबीसी गुजराती नी यूट्यूब चैनल पर पंचो इश्रको छो आज माटे बसाटलूज आवती काले फरी मोली शुँ आद समय